जय श्री राम मित्रों, मैं Seema Rohilla, मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। आज मैं लेकर आई हूँ ऐसा उपाय, ये है तुलसा जी जो बैकुंठी हो जाती हैं सर्दियों में, उन्हें आप कभी ना फेंकें। इसकी जोत कैसे बनाएं वो मेरे चैनल पर है, आप ज़रूर चेक कीजिए। इसका भी हम आज उपयोग करेंगे। यहाँ पर ले रखे हैं हमने टेसू के फूल और हवन सामग्री है। जो पौधे इन दिनों में हर सर्दियों में सूख जाते हैं उन सब का मैंने उपयोग किया है, जो आप पूजा में ले सकते हैं। सभी को ले लिया है, सभी को हम क्या करेंगे, ग्राइंड कर लेंगे, अच्छे से इसका पाउडर बना लेंगे। साथ ही ले लेंगे हम कुछ फूल के पत्ते, जैसे कि गेंदे के, गुलाब के, इन्हें आप फ्रेश भी यूज़ कर सकते हैं। आप इस तरीके से इसको पाउडर में कन्वर्ट कर लीजिए और इसको पीस करके रख लीजिए। इस तरीके से मैंने फूल के पत्तों को भी ले लिया है। अगर आप गीले भी लेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि हमें आगे इसे गीला करना ही है। तो जो और सामग्री होती है वो भी ले लेते हैं। यहाँ पर हमने गाय का गोबर लिया है, ये एकदम फ्रेश है, बिल्कुल दुर्गंध रहित है। जो हम बनाएंगे कुंडियाँ तो हमारा मन भी लगेगा। यहाँ पर लिया है चावल का आटा, क्योंकि ये भी पूजा में उपयोग आता है। यहाँ पर ले लिया है देसी घी, गाय का देसी घी है, और साथ ही ले रहे हैं शहद। ये कुल सामग्रियाँ आप हवन में उपयोग में लाते ही हैं, तो hawan Kundi पहले से बना के रेडी कर लेंगे तो हमारा काम आसान हो जाएगा। सभी चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं। अब आप कहेंगे इसका रेशो कितना हो, ये सब चीज़ें आपकी अपनी पसंद के हिसाब से हैं। वैसे मैंने आपको क्वांटिटी लगभग दिखाई है, आप इसमें कम या ज़्यादा कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अब यहाँ पर आप शहद थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है। एक से दो चम्मच ले लीजिए। और ले रहे हैं हम गोबर। अब आपको जितनी भी कुंडी बनानी हो उस हिसाब से आप इसकी क्वांटिटी को बढ़ा भी सकते हैं। यहाँ पर हमने गोबर ले लिया, गोबर भी थोड़ा ड्राई है, हमें पानी की आवश्यकता तो होगी, पर हम गोबर और ऐड कर लेंगे, अच्छे से बनाएंगे इसको। अभी इसके अंदर काफ़ी अच्छी सुगंध आ रही है, आप यकीन मानिए, क्योंकि इसके अंदर सभी अच्छी अच्छी चीज़ों का उपयोग हुआ है। जो हमने आपको तुलसा की लकड़ी दिखाई थी उसको भी कूट के और ग्राइंड कर ली थी, उसका भी पाउडर बना लिया है ना। थोड़ा उसको कूटे अवश्य, नहीं तो मिक्सी के जार में प्रॉब्लम हो सकती है। अब आप चाहें तो हवन करते समय उसे वैसे भी लगा सकते हैं। अब आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छे से जुड़ पा रहा है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी और ऐड करेंगे ताकि हमारी कुंडी अच्छे से बने, क्रैक ना आए। तो जितनी आवश्यकता हो उतना उतना पानी ऐड कीजिए। मैं बहुत नन्हा नन्हा पानी इसमें लगा करके इसको ऐड कर रही हूँ। अब यहाँ पर देखेंगे हमारी कुंडी कितनी अच्छे से तैयार हो रही है। आप इसे थोड़ी बड़ी भी बना सकते हैं, पर ये काफ़ी है क्योंकि हमें आधे से एक घंटे हवन करना होता है, इतनी देर हमारे लिए काफ़ी है। आप चाहें तो इस तरीके से कोई चीज़ ले लीजिए, बीच में होल कर लीजिए, क्योंकि गोबर और ये सब चीज़ें थोड़ी ड्राई रहती हैं, इन्हें जोड़ना थोड़ा सा मुश्किल होता है। एक बार जोड़ने लगेंगी तो बहुत ही आसानी से आप इसे बना पाएंगे। अब आप क्या करें, इसको इस तरीके से होल करने के बाद में बीच में आप अंगूठा या उंगली की सहायता से इसको बढ़ाएं। हल्का हल्का गीला हाथ ज़रूर करते रहें और इस तरीके से देखिए अंगूठा बीच में और उंगलियां साइडों में करके आप इसे बढ़ा लीजिए।
कुछ इस तरीके से। यहाँ से इसके कोने जो है किनारे इसके थोड़े थोड़े पतले कर लीजिए और नीचे इसमें अच्छा होल कर लीजिए ताकि हवन सामग्री Kapoor लोभान वगैरह डालेंगे तो ये अच्छे से तैयार हो जाएगी। तो लीजिए, मैंने हवन की जो कुंडियाँ हैं इन्हें सुखा करके तैयार कर लिया। मेरे यहाँ तो धूप आती है, अगर आपके यहाँ धूप नहीं आती तब आप इसे हवा में भी सुखा सकते हैं, क्योंकि अब मौसम अच्छा भी हो गया है तो आपकी हवन कुंडियाँ हफ्ते भर में बहुत अच्छे से तैयार हो जाएंगी। अच्छे से धूप लगा ली है। अब ये हम कभी तक भी रखेंगे, यानी कि साल भर भी रखना चाहते हैं तब भी बहुत अच्छे से ये रह सकती हैं। इस तरीके से बना लीजिए। जब आप नवरात्रों में पूजा करेंगे तो कोई परेशानी नहीं होगी, क्योंकि करसी लगाते हैं तो वो काफ़ी फैल जाती है। इस बात का ध्यान रखते हुए मैंने ये कुंडियाँ बनाई हैं। अब आपको जब भी पूजा करनी हो तब आप एक hawan Kundi लीजिए। गुड़, शक्कर, गंधक, लोबान, Kapoor, इलायची और इन सब चीज़ें जो भी कुल सामग्री आप यूज़ करते हैं उनको आप ले लीजिए। और इस तरीके से आप अगर तिल का तेल डालना चाहते हैं तो आप उसका भी उपयोग कर सकते हैं। मैं घी का ही इस्तेमाल कर रही हूँ। वैसे देसी घी का आप प्रयोग करें बहुत अच्छा होगा। यहाँ पर सभी चीज़ों को थोड़ी-थोड़ी मात्रा में ले लेंगे और जैसे लौंग वगैरह चढ़ाते हैं उस तरीके से आप चढ़ाते रहें और धीरे-धीरे घी और हवन सामग्री डाल के अपनी जोत को प्रज्वलित रख सकते हैं। ये hawan Kundi मैंने एक घंटे तक प्रज्वलित की थी। आप भी इसमें धीरे-धीरे सामान को बढ़ाते हुए इस तरीके से जब तक भी आप हवन को करना चाहते हैं तब तक आप कर सकते हैं। बहुत ही अच्छी है। और भी ऐसी वीडियोस जो आपके उपयोग में आए, जैसे कि किस प्रकार से जोत बनाएं, अखंड जोत का कैसे ख्याल रखें, अखंड जोत कैसे बनाएं, सभी वीडियोस मेरे चैनल पर हैं। आप प्लेलिस्ट ज़रूर चेक कीजिए। घर को किस तरह से सजाएं, आम के पत्तों से तोरण बनाने की विधि भी मैंने अपने चैनल पर दी हुई है। और साथ ही जो नवरात्रों में आप भोजन लेते हैं उसमें भी मैंने बहुत सारी वैरायटी दी हुई है, आप ज़रूर चेक कीजिए। आपके लिए वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होंगी। और ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, क्योंकि मेरा इससे प्रोत्साहन होता है। आपके लिए मैं बहुत अच्छी अच्छी वीडियोस बनाने की कोशिश करती हूँ ताकि आपको फ़ायदा हो। वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर कीजिए ताकि लोगों के और भी काम में आए। और कमेंट करके तो ज़रूर बताइए कि वीडियो आपको कैसी लगी। ऐसी ही और अच्छी अच्छी वीडियोस के साथ मैं आपके साथ में मिलती रहूँगी। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं जोत अच्छे से प्रज्वलित हो रही है और जब पूरी तरीके से प्रज्वलित हो चुकी थी तब ये देखिए इस तरीके से दिखी।